दोस्तों, घूमना फिरना किसको नहीं पसंद? अगर मैं आपसे अभी ये चीज़ पूछूँ कि आपको घूमना फिरना पसंद है या नहीं, तो आप यही बोलोगे कि हाँ, हमें घूमना फिरना बहुत ज़्यादा पसंद है। पर दोस्तों, जब भी हम कहीं घूमने जाते हैं अपने परिवार वालों के साथ या फिर अपने फ्रेंड्स के साथ, तो हमें चाहिए होता है कि हम जहाँ पर गए हैं हम वहाँ पे हर प्लेस या वो जैसी भी हो हमको उसको एक्सप्लोर करना है या फिर उसका एक्सपीरियंस लेना है। और दोस्तों, इसी एक्सपीरियंस के चक्कर में कभी-कभी लेने के भी देने पड़ जाते हैं। और दोस्तों, ठीक ऐसा ही हुआ जॉन के साथ, जिसको आप जान के बहुत ज़्यादा हैरान हो जाने वाले हो। तो चल चलते हैं हमारी आज की वीडियो की तरफ। दोस्तों, ये बात है 2003 की, जब 34 इयर्स ओल्ड जॉन पेंसिल्वेनिया में अपने फैमिली के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड कर रहे थे। और दोस्तों, फिर अचानक से उनको चक्कर आने लगे। और दोस्तों, ये उसी तरीके के थे जब उनको एक हफ्ते पहले अपने ऑफिस जाते टाइम ड्राइविंग के टाइम पे उनको ये चक्कर आए थे। पर दोस्तों, इवेंचुअली एक दो मिनट बाद उनको ये चक्कर आना ठीक हो गया था। दोस्तों, उनको ये लगा कि शायद उनके थकान की वजह से उनको ये चक्कर आ रहे होंगे। पर दोस्तों, ये दोबारा से होना ये किसी चीज़ का संकेत दे रहा था। पर दोस्तों, फिर भी जॉन ने इसके ऊपर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया। और दोस्तों, कुछ दिन बाद जब उनको ये फिर से हुआ तो उनको ये लगा कि शायद कुछ ना कुछ जरूर दिक्कत है कि दोस्तों इस बार जो चक्कर आ रहे थे ये बहुत ही ज़्यादा एक्सट्रीम लेवल पर आ रहे थे। और दोस्तों, ये इस लेवल पर आ रहे थे कि वो अपने चक्कर के टाइम पे अपने पूरा बैलेंस ही नहीं बना पा रहा था। और दोस्तों, फिर भी इतनी बार आने के बाद जॉन और उसकी वाइफ यही सोच रहे थे कि ये ज़्यादा ऑफिस में काम करने की थकावट या फिर उनके पेट के दर्द की वजह से आ रहे हैं। और दोस्तों, इस वजह से उन्होंने कोई डॉक्टर से सलाह नहीं ली और दोस्तों उन्होंने पेन किलर लेनी स्टार्ट कर दी। और एक हफ्ते बाद बहुत सारी पेन किलर लेने के बाद उनकी जो तबीयत थी उसमें कुछ सुधार आया ही नहीं। यहाँ तक कि उनकी जो तबीयत थी वो इतनी ज़्यादा ख़राब हो गई कि वो अपने बेड से उठ भी नहीं पा रहे थे। और दोस्तों, इन सिम्टम्स के बाद जॉन की वाइफ ने जॉन को एक लोकल हॉस्पिटल में भर्ती कराया। और दोस्तों, डॉक्टर्स के चेकअप करने के बाद उन्होंने ये बताया कि शायद उनके लेफ्ट इनर ईयर के अंदर कुछ इन्फेक्शन है, इस वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है। और दोस्तों, इस वजह से डॉक्टर ने जॉन को बहुत सारी दवाइयाँ दी और उनको एक हफ्ते तक बेड रेस्ट की सलाह दी। पर दोस्तों, एक हफ्ते बाद तक वो सारी दवाइयाँ खाने के बाद और पूरा प्रॉपर बेड रेस्ट लेने के बाद भी उनकी तबीयत में कोई सुधार नहीं आया, बल्कि उनकी तबीयत और भी ज्यादा खराब होने लगी। और दोस्तों, इसके बाद भी जितने भी चक्कर उनको आने लगे उससे जॉन को ये कंफर्म हो गया था कि ये कोई छोटा मोटा कान का इन्फेक्शन नहीं, बहुत ही बड़ी दिक्कत होने वाली है। और दोस्तों, इसको देखकर उनकी वाइफ ने एक अच्छे से हॉस्पिटल में उनका दाखिला कराया, जहां पर उनको कोई भी टाइम ना खराब करते हुए उनको न्यूरोलॉजी डिपार्टमेंट में रेफर किया गया। और दोस्तों, जॉन का केस हैंडल कर रहे थे डॉक्टर डैनियल, जो कि उस वक्त के बहुत ही अच्छे पेंसिल्वेनिया के न्यूरोलॉजिस्ट थे। और उसके बाद जब जॉन ने डॉक्टर डैनियल को अपने सिम्टम्स बताने स्टार्ट किए तो डॉक्टर डैनियल ने समझ चुके थे कि ये कोई छोटी मोटी प्रॉब्लम नहीं है, ये ब्रेन की ही कोई बड़ी प्रॉब्लम है। और दोस्तों कुछ चेकअप के बाद ये चीज़ पता चली कि जॉन के ब्रेन के सेरिबुलम में कुछ प्रॉब्लम है। दोस्तों सेरिबुलम हमारे ब्रेन के पिछले हिस्से में पाया जाता है, जो कि हमारी पूरी बॉडी का मसल स्ट्रेन, बॉडी या फिर हाइट जैसी चीज़ों को हैंडल करता है। और दोस्तों इसके अंदर ये परेशानी की वजह से उनका सेरिबुलम अच्छी तरीके से काम कर ही नहीं पा रहा था। पर दोस्तों अब सवाल उठता है कि ऐसा हुआ क्या था कि उनका सेरिबुलम में इतनी बड़ी दिक्कत आ गई। और दोस्तों उसके बाद डॉक्टर डैनियल ने ये चीज डिसाइड करी कि वो जॉन के दिमाग का एक सीटी स्कैन लेंगे। और दोस्तों सीटी स्कैन लेने के बाद उनको ये चीज दिखी कि उनके ब्रेन के पिछले हिस्से में कोई एक अखरोट जैसी चीज है जो कि बहुत ही बड़ी है। और दोस्तों उसको देखने के बाद डॉक्टर डैनियल ने ये कहा कि ये प्रोबेबली ब्रेन ट्यूमर होगा। फिर दोस्तों एक ऐसा प्रोसेस किया गया जिसके अंदर दोस्तों आपके स्काल्प को खोला जाता है और दोस्तों उसके अंदर का ट्यूमर पे रिसर्च की जाती है कि वो क्या है। और दोस्तों ये चीज जाहिर है कि आपको सोल्यूशन निकालने से पहले प्रॉब्लम जानना जरूरी है। और दोस्तों जब उनके ट्यूमर को निकाल के उनका सैंपल लिया गया और फिर उसके सैंपल को पैथोलॉजी लैब में भेजा गया और वहां के टेक्नीशियन ने उसको माइक्रोस्कोप से देखा तो दोस्तों उनके होश ही उड़ गए, क्योंकि दोस्तों डॉक्टर डैनियल जिसको ब्रेन ट्यूमर कह रहे थे वो ब्रेन ट्यूमर नहीं एक पैरासाइट था। जी हाँ दोस्तों, पैरासाइट होता क्या है, उनको हम परजीवी बोलते हैं। और दोस्तों परजीवी ऐसे जीव होते हैं जो कि किसी और की बॉडी के अंदर ग्रोथ करते हैं। और दोस्तों यहाँ पर तो जॉन के पूरे दिमाग के अंदर ऐसे बहुत सारे थे। अब ये सुनने के बाद डॉक्टर डैनियल को ये चीज पता लग गई थी कि उनको अब करना क्या है। अब दोस्तों ये हैरान करने वाली बात थी कि डॉक्टर डैनियल ने अपने पूरे लाइफ के अंदर ऐसा कोई केस देखा ही नहीं था कि पैरासाइट इतनी ज्यादा मात्रा में किसी इंसान की बॉडी में जा सकते हैं। अब ये पता तो लग चुका था कि ये पैरासाइट है, पर दोस्तों उनकी ट्रीटमेंट के लिए जानना कि वो पैरासाइट कौन सी स्पीशीज से बिलोंग करती है, ये उनका अगला टास्क था। अब दोस्तों अगर ये उनके सैंपल से रिसर्च टीम बताती तो उसमें ये बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता और जॉन के पास उतना ज़्यादा टाइम नहीं था। और उसके बाद डॉक्टर डैनियल ने जॉन की वाइफ लीजा से सवाल जवाब पूछने स्टार्ट करे। और दोस्तों उन्होंने सबसे पहले खाने की बात करी कि दोस्तों बहुत बार ऐसा होता है कि जो पैरासाइट्स है वो हमारे खाने के थ्रू ही हमारे अंदर पहुंचते हैं। पर दोस्तों ये सब कुछ पूछताछ के बाद इससे कुछ चीज क्लियर नहीं होती कि उनका पैरासाइट्स का स्पीशीज है क्या। दिक्कत बहुत ज्यादा बढ़ने लग चुकी थी, जॉन के पास टाइम बहुत ज्यादा कम था, इसलिए डॉक्टर डैनियल को उनकी स्पीशीज जानना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट था। और फिर से डॉक्टर डैनियल ने ये पूछा लीजा से अपनी वापस से एक नए सिरे से स्टार्ट करी। फिर दोस्तों लीजा ने ये बताया कि 6 साल पहले जॉन और उनकी फैमिली ईस्ट अफ्रीका में रहने गए थे एक हफ्ते के लिए। फिर उन्होंने उस हफ्ते के दौरान एक रिवर में स्विमिंग करी और उसके बाद डॉक्टर डैनियल ने लीजा की बताई हुई सारी डिटेल्स और रिसर्च टीम से भेजे हुए सारे सैंपल्स को बाकी मिलाया और एंड में ये पता चला कि ये पैरासाइट्स का नाम सिस्टोसिमाइसिस था। दोस्तों सिस्टोसिमाइसिस ये पैरासाइट वैसे तो साफ पानी के अंदर होते हैं और दोस्तों ये इफेक्ट भी ज्यादा एनिमल्स को करते हैं। ये पैरासाइट पाए जाते हैं एशिया में, अफ्रीका में और साथ साथ साउथ अमेरिका के अंदर। ये पैरासाइट साफ पानी में पाए जाते हैं और दोस्तों इनको एक होस्ट, एक बॉडी की जरूरत होती है ग्रोथ करने के लिए अपनी। और ऐसी सिचुएशन में जब कोई व्यक्ति पानी के अंदर छलांग लगाता है तो उसके बॉडी से रिलीज हुए फैटी एसिड की वजह से जितने भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म या फिर ये पैरासाइट्स होते हैं, ये अट्रैक्ट होते हैं उनकी बॉडी की तरफ। और गलती से अगर ये किसी के स्किन के साथ चिपक जाएं तो ये उनकी स्किन को पेनिट्रेट करते हैं बाहर से। दोस्तों वैसे ये मोस्ट लाइकली होता है कि वह आपके बालों से करते हैं, क्योंकि आपके बालों के अंदर बहुत ही ज़्यादा जगह होती है अंदर घुसने के लिए। और दोस्तों जब ये किसी स्किन को पेनिट्रेट करते हैं तो ये एक ऐसा केमिकल छोड़ते हैं जिसकी वजह से आपके स्किन के अंदर एक बहुत छोटे छोटे होल्स हो जाते हैं। दोस्तों नॉर्मली अगर ये किसी इंसान के अंदर पैरासाइट घुस जाते हैं तो ये नॉर्मली आंतों के द्वारा उनके मल के रूप में निकल जाते हैं। पर दोस्तों दिक्कत यहाँ पर यह हुई थी कि जॉन के बालों के द्वारा जब वो एंटर हुए थे उनकी बॉडी में, तो वो ब्लड के फ्लो की वजह से गलती से उनके ब्रेन के पिछले पार्ट सेरेब्रम में पहुंच गए थे। और अब जॉन की सिचुएशन ऐसी थी कि अगर आप जल्दी से कोई चीज़ का फैसला नहीं लिया गया तो ये अपनी ज़िंदगी भर के लिए पैरालाइज भी हो सकते हैं या फिर इनकी मौत भी हो सकती है। और दोस्तों जब डॉक्टर डेनियल ने इनके ब्रेन से जितने सारे पैरासाइट्स निकाले तो हम उनकी गिनती भी नहीं कर सकते कि वो कितने थे। और दोस्तों जॉन की किस्मत अच्छी थी कि डॉक्टर डेनियल ने सही वक्त पर सही डिसीजन लिया, इस वजह से जॉन आज जिंदा है। दोस्तों हमारी आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। दोस्तों अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई ना तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, इस वीडियो को लाइक कर देना। दोस्तों इस टॉपिक के ऊपर ऐसी बहुत से वीडियो हम लाने वाले हैं, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, इस वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट में बताना आपको वीडियो कैसी लगी और मुझे ब्लेस करें इस वीडियो को शेयर किए। दोस्तों मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तो दोस्तों बाय।